और ये सेम टू सेम वही सीन है जो 90 पर 30 लोग साधी में जाके करते हैं किसी को कद्दू फरक नी पड़ता यार साधी किसकी चली है अंदर जाओ खाना उठाओ खाना खाओ और बाहर वापिस आजाओ घर पे सेम वही करता हूँ मैं तो भाई लो कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैक बैक दी वेलकम और स्वागत आपका एक विराण न्यूट गलत सिंद से भरे पड़े एक ऐसे पबजिद मूबाईल गेमप्लेवें जिसमें यार चिकन मेरे किसमत में नहीं लिखी ती उसके बाद भी तुम्हारा भाई चिकन कर देता है। मतलब ऐसा लग रहा था कि किसी और के मूघ का चिकन उठाकर मैं खा गया उसको। और यहां पर यार बंदूग तो मैं उठा लेता हूं लेकिन उसकी गोलियां ये दूसरा बंदा उठा लेता है लेकिन यहां दोनों की पेटी बना दी गोली मैं ले चुका हूँ अब इनके बाकी बंदों को पेलने जा रहा हूँ और इस टिम के बाकी बंदे तो न जाने कहां पर ही भग गए लेकिन यार बगल वाले कंठेनर से कोई UMP पटका रहा होता है तो मैं बोलता है यार ना हेलमेट गोली की भी कमी पड़ रखी है तो नहीं जाना पड़ेगा आगे लूटना पड़ेगा तो आगे ये भेरा उस टाइप में जाता हूँ मैं क्योंकि यहाँ एक बंदा भगते वे जा रहा होता है और बंदा भग रहा है तो क्या पता निहता भी हो और होता भी है निहता अब ये होता तो निहता है लेकिन यार ये एक बोट होता है क्योंकि असली बंदा कहीं और ही भग चुका है और देखो उस बंदे को मैं जरूर जरूर पेलने जाता लेकिन सीन के आयार गोलियों की ऐसी तैसी हो रखी है अब वो ओपन में है न जाने कहां साब बनेगा वो भगता फिरेगा उसके चकर में यार बाकी बंदों को भी नहीं पेल पाऊंगा तो मैं क्या करता हूँ यहां पे आता हूँ लूटने की कोशिश करता हूँ और लूट के नाम पे मुझे एक और गन मिल जाती है S 12 के मिल जाती है तुमारे भाई को तो यार वही उठा के मैं तेजी से इधर की साइड भग रहा होता हूँ और इधर की साइड जो एक्सियोन चल रहा है ना अलग लेवल पे है अब गोलिया इधर तोड फोड के चल रही है और मैं पहुच भी जाता हूँ और पहुचते ही लूट भी मिल जाती है और यहां आते ही मैं एक बंदे को पकड़ के पिटी बना देता हूँ लेकिन मेरी इस हरकत की वज़त से क्या होता है यार इसके जो बाकी टीमेट है वो बहुत ही जाधा गुस्ता हो जाते हैं और ऐसा भी निये कियार एक ही बंदा बैठा होगा नहीं पूरे के पूरे तीन बंदे जिन्दा है इनके और ये तीनों के तीनों मिल के रशूरूस करेंगे हम पे और अगर मैं यहां से नहीं भगा अभी तो यार मेरी वही डब्बे के पीछे पेटी बना दी जाएगी तो मैं क्या करता हूँ डेड़ आईक्यू गेमपले लगाता हूँ और इधर उपर आ जाता हूँ मुझे नहीं पता क्यों मैं उपर चड़ा मतलब सही है यार उपर से कम से कम देख दू पाऊंगा मैं बंदो को अब इने पेलने में थोड़ी सी आसानी रही क्योंकि यार मेरे पे कम से कम एक गन महंगी पड़ी थी दूसरी गन 22 वन उठाता हूँ उससे भाईया हेल्थ की ऐसी तैसी हो जाती है लेकिन जैसे तैसे करके तीनो चारो बंदों को पेल देता हूँ और अब यहां से निकलने की कुशिस में होता हूँ मैं और यहां पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यार बहुत बहुत अजीब तरीके से खड़ा था या तो अब PUBG में बोर्ड भी नसे करने लगे हैं या तो फिर बहुत किसी को देख रहा था उधर पे तो देखो मेरा टीमेट गाड़ी लेने जाता है मैं बोलता हूँ यार एक बार चेक चुक कर लेता हूँ क्या पता यही पे बंदे बैठे हूँ और गाड़ी में बैठते ही पेटी बना दे तो हाँ यहाँ पर मैं आता हूँ और फुटी स्टेप वगेरा आते बंदे के देखो कहां बैठे हुटे हुटे यह और यहाँ पर पता चलता है एक नहीं दो-दो बंदे बैठे पड़ें तो करना क्या थैयार मैं फिर से उपर चड़ जाता हूँ यहाँ पर और यार जहां तक मेरे को पता है यह वही बंदों में से हैं जो उदर घर की साइड बग रहे थे तब जब मेरे पर गोलियों की बहुत ज्यादा कमी थी और कहां से यार यह लूट लेकर आये लेकिन यार गोलियों की कमी इन पे भी नहीं थी बिलकुल भी कैर इसके बाद जोर्ज आखिर कार खाली हो जाता है और अब फिलर की तरफ जाऊंगा मैं और यार फिलर आ रखा है और वहाँ एक्सियों ना हूँ ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता है तो हाँ यार एक्सियों होने वाला है दबाके लेकिन उससे पहले हम धैड पेड बात सकते हो और ऐसा निक्यार आपने लिया पैसा ये लो हमरा पैसा और किसी भी टीम पे पहल दिया नहीं दिमाग लगाओ देखो कौन सी टीम बढ़िया खेलती है और उस हिसाब से अपनी टीम चुनो साथ ही साथ इसमें आपको 7000 रुपे तक का बोनस मिलेगा आपके पहले ड बिलकुल टोप में और यार बोनस के लिए प्रोमो कोड यूज करना मत बूलना वो भी कमेंट सेक्शियों में होगा बहुत जोर से बहुत जोर से सरमा रही है टेंसर मतलूब लेकिन क्या करे यार 4X अपना बहुत ही सस्ता है और सस्ता होगा भी कैसे नहीं क्यूंकि जिन्दगी भड 6X और 3X ही चला है खेर इसके बाद ये लोग आपस में लड़ वीड़ जाते तो मैं भी पहुंच जाता हूँ याँ पे और इस वाले मैच में आर बाक्यों की किस्मत का मुझे कद्दू कुछ नहीं पता लेकिन मेरे टीममेट की किस्मत की बहुत जादा ऐसी तैसियों रखी होती है देखो भाई अभी नौक हो गए दुबार होंगे उसके बाद फिर से होंगे देखो यार गलत से इन दबा क्यों रखे हैं और फ्लेर पे कौन सी गन है मेरे को कंदू नहीं पता मेरे को इतना पता यार यहाँ पे दो बं होंगे यह लोग और यार लोग इतने मिट्टी दिल कैसे हो सकते हैं ठीक है मैं मुझे बोलना नीची है क्योंकि मेरी हरकत भी वैसी है लेकिन फिर भी यार अपने टीमेट को नौक छोड़के बंदा गाड़ी लेके बग गया ठीक है यह टीमेट बेसारा गोली चला रहा है बोल रहा भाई या मैं तो पेटी बनाऊंगा उसने क्या क्या वो उसने गाड़ी उठाई और कवर के नाम पे कद्दू कुछ नहीं दिया बंदा तब तक गाड़ी भगाया जब तक गाय बना हो जाए तो मुझे लगता है ठीक यार एम के उनके मिल गई है और डिरॉप में कोई आके BSS पटका देता है अब देखो BSS वाले बंदे को डूढ़ना बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा मेहनत का काम हो जाता है अब किसको क्या पता वो कहां से लेट के गुलिया चला रहा है तो मैं बोलतो है यार हम से तनों हूपाएगा मैं निकल लेता हूँ क्योंकि उसको डूढ़ने के चक्कर में मैं बाकी बंदे नहीं पेल पाऊंगा और वैसे भी सिर्फ 15 किल हो रखी है कद्दू कुछिनियों ने आला 15 किल करके अब हमारे भाई पूरे जोस में और गुसे में आके बोलते है कि यार चलो इसको जाके पकड़ लेते हैं और कुछ औरी सीन हो जाते हैं यहां पे और यहां पे हर एक बंदा वही है और कौन है कहां पर है कौन है कौन है मेरे कुछ समझ नहीं आ रहा है जिसको पेला वो भी बोल रहा है वही है मेरा टीमेट तो भाईया अपने ही सुर्व में भाईया वही है अरे कौन है कहां पर है किसकी बात चलिए यहां पर खेर जो भी हो मेरा टीमेट का गुस्ता बहुत ही जादा अलग लेवल पर पहुंच जाता है क्योंगी देखो सीन क्या हो रहा है कुछ भी हो हर एक बंदा उसी को पकड़ रहा है कारना इटेट भी सीधा सर पे चटकाता है कोई और सीधा पेटी बन जाती है और इस PUBG The Mobile में दो चीजों की बिल्कुल कमी नहीं है साप और गलत सीन कहीं पे भी मिल जाते हैं कहीं पे भी हो जाते भाई देखो यहां पे सकॉड के इस बंदों को भी पेल दिया यह नजाने कहां से लेटा पड़ा होता है खैर वहां से मैं धेड़ पेड़ गाड़ी उठाता हूँ क्योंकि एक साप जहां पे बना है क्या पता 14 साप और बने बैठे हो वहां पे तो वहां से मैं निकल लेता हूँ और उन्हें पेलने जा रहा हूँ जिन्होंने मेरे टीमेट की बुरी तरफ पेटी बनाई तो इनकी भी पेटी बनाएंगे अब इस घर में मैं आयो तो था दूसरों की पेटी बनाने लेकिन जिस हिसाब से सीन चल ले न कहीं मेरी पेटी न बन जाए इधर पे नेड़ आ रहे हैं चत पे नेड़ आ रहे हैं बंदा गोली चला रहा है और उपर से टीरोफ की गने भी पड़ी है इन पे गुरुजा प की खतम ही नहीं हो रहा है और जब सारे नेड़ खतम हुचाते हैं तब ये करते हैं ये लोग अब इन लोगों ने पट्रोल का डबबा भी फोड़ दिया सारे दर्वाजे भी तोड़ दिये लेकिन यार मेरी पेटी नहीं बनी अभी तक साहिए बच रखाऊं और अब आखिर कार मैं गोलिया चला सकता हूँ अब जब आगे यार पूरी सकौर्ड बैटी हो तब पीक करने में बहुत डर लगता है क्योंकि ये तीन में से हरे बंदा दो दो गुली भी पेलेगा ना मेरा काम हो जाएगा और ऐसे सीन मेरे साथ इतने बार हो चुके हैं उसके बावाजूद भी मुझे नहीं पता मैं नेड उठाता ही क्यों हूँ उससे बढ़िया यार वो काली गुलिया ले लेता अपने नेड से खुट तिलने वाला था अभी बेकारी नेड उठाना मेरे लिए अब देखो सीन क्या यार अगर मैं भी गाड़ी निकाल के भगूँ अनाया से ये तीन बंदे पैठे पड़े हैं गाड़ी फोड के राख कर देंगे तो मैं क्या कर रहा हूँ बस ये कोशिश कर रहा हूँ कि किसी एक को नोक कर दूँ या जैसे तैसे करके पेटी बना दूँ अब देखो घर के अंदर जब बंदे होते यार पेटी बनाने में दिक्कत होती है लेकिन तुम्हारा भाई बना के मानेगा और जैसे तैसे करके एक बंदे की पेटी भी बन जाती है और यहां घरों पे अभी भी दो बंदे जिनता है तो मैं बोलता हूँ यार इनको कभी और पेल लेंगे पहले जून पे गुश जाता हूँ नहीं तो यार यह जो बुलू जोन है न यह मेरे को पेल देगा तो मुझे क्या करना चाहिए गाड़ी लेके किसी घर पे ठोक देना चाहिए वहां पे बैठना चाहिए मैं क्या करता हूँ लालज के करते मैं फिर से ओपन में गाड़ी रोकता हूँ और इनका इंतिजार करत उसके बाद जून के बाहर इनका इंतिजार करके फिर से दोनों को पेल दिया और उसी के साथ उनकी पूरी सकॉड ठिल जाती है तो यार मेरी इस ढीटता और वो सकॉड वाइब के लिए लाइक पेलना मत भूलना और टेंसर मतलो यार आगे जाके एक्सियोन और भी जादा चार गुना जादा बढ़ जाएगा मेरे ख्याल से चौदा गुना जादा बढ़ जाएगा तो यहाँ पे सीन क्या है मैं ऐसे क्यू लिटा पड़ाऊं तो देखो यहाँ पे आगे घर पे दुबारा से चार बंदे बैठे हैं तो आगे वाले घर पे उपर नीचे बाहर ना जाने कहां कहां पे बंदे बैठे पड़े हैं और यहाँ पे मैं बस यह जाननी की कुशिस कर रहा था कि यार इन पे गन कौनसी पड़ी है क्योंकि किसी बंदे ने AWM निकाल के पेल दिया ना यही पे सीधा पेटी बनेगी मेरी सोलो वर्षी सुकौर चला है अभी तो दो बंदों की गन पता चल गई अब बाक्यों की पता कर रहा हूँ और पता करते करते ये पता चलता है कि यार उन में से किसी एक बंदे पे M24 पड़ी हुई है खेर इनको मैं डेमेज बहुत देता हूँ लेकिन कद्दू कुछ नहीं उखरता डेमेज देने से और उसके उपर से गाड़ी आ जाती है वहाँ पे और ये सेम टू सेम वही सीन है जो 90 पर 30 लोग साधी में जाके करते हैं किसी को कद्दू फरकनी पड़ता है और साधी किसकी चली है अंदर जाओ खाना उठाओ खाना खाओ और बाहर वापिस आजाओ घर पे सेम वही करता हूँ मैं अंदर गया गिल्ली सूट वाले की पेटी बना दी और वापिस अपने घर में आ गया अब दूसरी जगा पे पेलूँगा और यार बंदे इतना ज़्यादा से खेले है और यार बंदे इतना ज़्यादा से खेल ले होते की क्या ही बताऊं मतलब वह तयार है जोन से ठिलने के लिए लेकिन रस करके कोई भी राजी नहीं है सिवाए मेरे अलावा यार मैं तो धेट हूँ और यहाँ पे गिन्चुन के छे बंदे बाकी होते हैं जहाद तक मेरे को पता है तो सीन क्या है तीन या फिर चार बंदे इसी घर पे बैठे पड़े हैं और बाकी के बंदे आपको भी पता है मेरे को भी पता है क्या कर रहे होंगे कहीं किनारे पे साब बने बैठे हैं खैर यहाँ मैं थोड़ा सा जोन में होता हूँ तो मैं समोक बना देता हूँ क्योंकि यार हम सब को पता है जो छट के ऊपर बैठे हैं ना बंदे वो 100% गारंटी यहाँ रस करने वाले हैं और एक साथ रस करते हैं और ग्रोजा की मदद से इन तीनों बंदों की इतनी जल्दी पेटी बनती है कि क्या ही बताऊं बिल्कुल यार ऐसा लग रहा है कि यहाँ मजाक चला है बंदे आए जारे मैं गोली चलाए जारहूं ठिले जारे बिल्कुल और ग्रोजा के अलावा कोई और गन होती तो यार कफी जादा गुली चलानी पड़ती और गलत सीन भी होते और ये भी सुनू क्या बोल रहा है मेरा टीम मेट अब देखो यार जब जोन आप पे ना हो आगे तीन तीन बंदे बैटे पड़े हूं और आप एक गाड़ी भी नहीं है उसके उपर से गिने चुने समोग बाकी है तो यार दिक्कत कैसे नहीं होगी लेकिन इस मैच में तुभारे भाई की किस्मत को जादा ही चमक जाती है और ऐसा सीन होता है जो यार मैंने सोचा भी नहीं था कभी हो पाएगा जिन्दगी में देखो यार इस कलच को 1 वर्सिस 3 को देखो मज़ा टैप आजाएगा आपको देखो यार अब जरा ये सोचो आप एक साधी में जाते हो साधी में जाके जी बर के जितना खाना होता है आप मज़े से पेलते हो लंबी लाइन लगी होते है उसके बवजूद भी मेहनत करके आप पेलते हो खाना अपनी थाली में उसके बाद क्या होता है आपको कोई एक दूर का रिष्टेदार आता है और आपकी थाली लेके चल देता है बोलता है बेटा तुम दुबारा लेलो कभी और खाले ना ये वाली मैं लेके जा रहा हूँ तो यही same to same scene आगे वाले बंदों के साथ हो जाते हैं तीन बंदे तीनों के तीनों जोन के अंदर और यार मूग के सामने से मूग के अंदर का चिकन मैं लेके भग जाता हूँ क्या ही दूख हो रहा हूँ इने मैं समझ भी नहीं पा रहा हूँ उठाना ही चाहिए मेरे को बाले आगे आने वाले सो साल तक दुबारा ना मैं कर पाऊं किसी को नोक लेकिन उठा के जरूर चलूँगा तो बस भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जाते जाते इस चिकन चुकन के ल नए हो तो यार करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलत सीन और गलत चिकन के लिए और जाते जाते वान एक्स बैट चेक आउट करना मत भूलना उसके लिंक कमेंट सेक्सियों में होगी बिलकुल टॉप में दिमाग से पैसे गवाओ तो कल मिलते है भाई लोग यार बाई झाल झाल